अश्वगंधारिष्ट जैसा कि यह एक आयुर्वेदिक सिरप है दोस्तों, यदि शरीर में कमजोरी महसूस हो रहा है या फिर जो है सेक्स पावर जो है किसी पुरुष में मर्दाना ताकत की कमी महसूस हो रही है, इम्यूनिटी सिस्टम जो है कमज़ोर है शरीर का, भूख नहीं लग रही है, लीवर में जो है कि कोई पाचन संबंधी कोई समस्या है दोस्तों, नींद नहीं आ रही है और तनाव जो है बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, तनाव कम करने में भी यह सिरप जो है बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं, जैसा कि यह एक जो है कि आयुर्वेदिक सिरप है, अगर किसी भी पुरुष में सेक्स में जो है इच्छा की कमी, स्पर्म की खराब क्वालिटी, शीघ्र पतन जैसी समस्याओं से परेशान है तो यह सिरप जो है बहुत अच्छा काम करता है। उसमें ऐसा इसमें जो है कि एक ऐसी शक्ति वर्धक जो है औषधि, बहुत सारे इसमें औषधि गुण मौजूद हैं जो पुरुषों में यौन क्षमता को भी दुरुस्त करने में मददगार हैं और इसका सेवन करने से स्पर्म क्वालिटी भी अच्छी होती है। दोस्तों आपको बता दें, तनाव कम करने में यह सिरप बहुत अच्छा काम करता है। जैसा कि आजकल के समय में दोस्तों ज़्यादातर इंसान तनाव की समस्याओं से जूझ रहे हैं। यदि किसी कारणवश तनाव, चिंता, मानसिक समस्या है तो यह सिरप जो है बहुत अच्छा काम करता है उसमें, क्योंकि इसमें जो औषधि गुण है वह तनाव को दूर करने में मदद करते हैं और जो है इसमें एक एंटी स्ट्रेस गुण जो है कि तनाव से राहत दिलाता है इस सिरप में है। देखिए इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाता है। यदि इस सिरप का जो इस्तेमाल करते हैं तो इसमें जो है अगर किसी की इम्यूनिटी पावर जो है कमज़ोर है, यानी किसी को बार बार सर्दी, जुकाम, खांसी हो रही है, बार बार शरीर जो है बीमार हो रहा है, तो अगर आप इसका सेवन करने से क्या होता है दोस्तों कि शरीर में जो है इसमें बहुत सारे औषधि गुण हैं और शरीर में जो है कि एक जो इम्यूनिटी पावर बूस्ट करता है, जिससे जो है कि स्ट्रांग हो जाती है इम्यूनिटी और जल्दी बीमारी का शिकार नहीं हो पाते हैं लोग। तो यह सिरप इसमें बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों अगर किसी को नींद की समस्या है तो नींद ना आने की समस्या को भी यह दूर करता है सिरप। यदि जो है आप रात में सोते समय बिस्तर पर करवट बदलते रहते हैं, इसका मतलब है कि आपको अच्छी नींद नहीं आती है। ऐसे में अश्वगंधा का सेवन या फिर जो है कि अश्वगंधारिष्ट का सेवन इस समस्या के लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है। अश्वगंधारिष्ट की सहायता से पुरुषों में बांझपन और नपुंसकता के साथ साथ अन्य स्वास्थ्य समस्याओं में भी काफ़ी मदद मिलती है। अश्वगंधारिष्ट को आप अश्वगंधा पर आधारित एक आयुर्वेदिक तरल मिश्रण समझ सकते हैं, जिसका इस्तेमाल आप बीमारी और सामान्य दुर्बलता की एक किस्म में सफलतापूर्वक कर सकते हैं। इसके जो है कि कई विलक्षण गुणों के कारण आप इसे जो है एक स्वास्थ्य टॉनिक भी मान सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें जो कि एक लंबी बीमारी के बाद हमारी शक्ति को पुनः स्थापित करने और हमारे समग्र स्वास्थ्य के सुधार में मददगार है। तो अश्वगंधारिष्ट पाचन तंत्र की मजबूती के लिए जो है हमारे शरीर के पाचन तंत्र का बेहतर सेहत जो है कई बीमारियों के संभावनाओं को खत्म कर सकता है। जब आप जो है अश्वगंधारिष्ट का सेवन करते हैं तो आपके पाचन तंत्र को मजबूती मिलती है और मजबूत पाचन तंत्र आपके लिए स्वास्थ्य का एक जो है कि घोतक साबित होता है। दोस्तों दोस्तों आपको बता दें इस सिरप का इस्तेमाल जो है डॉक्टर की सलाह से ही करना चाहिए, न कि आयुर्वेदिक तो स्वयं से करें। अगर जानकारी चाहिए video को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।